नमस्कार, मैं Narendra Kumar drawing and painting से। तो अभी हम चर्चा कर रहे थे कंपोजिशन जो प्रिंसिपल्स ऑफ कंपोजिशन के पांचवें प्रिंसिपल के बारे में, जो है प्रवाह यानी गति या लय। तो इसके बारे में हम चर्चा कर रहे थे। तो अभी जैसे चल रहे थे प्रवाह युक्त गति के बारे में हमने चर्चा करी। उसके बाद में से खंडित गति। तो खंडित गति के अंदर जैसे मैंने अभी बताया था कि रचना में दृष्टि के प्रवाह क्रम को बीच बीच में तोड़कर, मतलब रचना जो मैंने पेंटिंग है, जो कंपोजिशन है, तो उसके अंदर कोई भी जो फॉर्म है तो या फॉर्म बना रहे हैं तो उसकी जैसे हमारे दृष्टि को चारों तरफ घुमाने के लिए उसमें हम क्या कर सकते हैं कि उसकी जो बीच में से तोड़कर उसको खंडित गति उत्पन्न कर सकते हैं उसमें फॉर्म के द्वारा। तो अचानक जैसे कोई दृष्टि परिवर्तन कर करके और दृष्टि को दूसरी ओर ले जाने से भी गति उत्पन्न होती है। और गति के इस प्रकार में आकस्मिकता होने के कारण सर्वाधिक गतिशीलता होती है, यानी कि आकस्मिकता होने से इधर उधर हमारी नज़रें दौड़ती रहती है, ये कहलाती है खंडित गति एक तरह से। और दिशा के आधार पर गति के जैसे निम्नलिखित वर्गीकरण भी किए जा सकते हैं। अब जैसे दिशाओं के आधार पर मान लो जैसे अलग अलग कौन सी दिशा में किस तरह से फॉर्म को को चेंज करके हम इसके में और गति उत्पन्न या और लय या रिदम उत्पन्न कर सकते हैं। जैसे पहला है जैसे ऊर्ध्वगामी गति, जो गति दृष्टि को ऊपर की ओर ले जाए, ये उच्चता, उत्साह, स्फूर्ति आदि भावों को उत्पन्न करती है। यानी कि पेंटिंग के अंदर जो हमारी जो फॉर्म है उस फॉर्म के अंदर से हमारे उच्च ऊंचे की तरफ, जो ऊपर की तरफ अगर जाती है, अगर नज़र आ रही है गति हमारी, तो इस प्रकार की जो गति है वो एक तरह से जैसे हमारे उत्साह, स्फूर्ति आदि भावों को उत्पन्न करती है खुशी के। दूसरी है अधोगामी गति, और जो गति दृष्टि के दृष्टि को जिन्हें हमारी जो आंखें नज़र है उस दृष्टि को नीचे की ओर ले जाए या भूमि की ओर संकेत करने वाली गतियां इसके अंतर्गत आती है। और ये साधारणतया ये गतियां निराशा है, दुख है, पीड़ा आदि के भाव उत्पन्न करती है। यानी कि वो भी जैसे जीवन के अंदर हम जैसे आगे बढ़ते हैं, ऊपर की ओर चढ़ते हैं हमारे विचार की दृष्टि से या लक्ष्य की दृष्टि से, तो हमें खुशी और आनंद की अनुभूति होती है। तो वही चीज़ पेंटिंग के अंदर है। जैसे मान लो कंपोजिशन के अंदर हमारी जो रेखा है, जो हमारे तत्वों के द्वारा हमारी जो फॉर्म है, उस फॉर्म में किस तरह से गति नज़र आ रही है, जो ऊपर की ओर जाती है लय बनती नज़र आ रही है या गति नज़र आती है, हमें एक प्रवाह नज़र आता है, तो वो एक तरह से खुशी और तरक्की के लिए या हमारे उत्साह और स्फूर्ति के भाव में रूप में नज़र आती है। दूसरी चीज़ बताया अधोगामी गति। तो इस गति के अंदर क्या है कि जो हमारी जो गति है, दृष्टि है, वो नीचे की ओर जाती है इस पेंटिंग में, तो यानी नीचे और यानी कि जो डाउन होता है जिसको हम कह सकते हैं। तो इस तरह की जो साधारण गतियाँ निराशा है, दुख है, पीड़ा आदि के भाव उत्पन्न करती है। तो ये जैसे मान लो पेंटिंग हो चाहे हमारा जीवन हो, तो अगर कोई चीज़ हमें पीछे की तरफ वो ले जाती है, नीचे की तरफ वो ले जाती है, गिराती है हमें, तो उन चीज़ों को हम शुभ या अच्छा संकेत उसके लिए नहीं मानते, उसे दुख और निराशा के रूप में उनको धोते एक तरह से मानते हैं, उस तरह के भाव वो उत्पन्न होते हैं उनमें। तीसरी है जैसे क्षैतिज गति।
जो गति क्षितिज रेखा के समानांतर रचे गए दृष्टिपथ का अनुसरण करे, इस प्रकार की गति विश्रांति यानी कि आराम, स्थिरता, ठहराव, निद्रा आदि के भावों को उत्पन्न करने वाली होती है, यानी कि क्षितिज गति। जो गति क्षितिज रेखा यानी समान रेखा के समानांतर रचे गए दृष्टि पथ का अनुसरण करे, यानी कि पेंटिंग के अंदर जो फॉर्म है उस फॉर्म हमें किस रूप में नजर आ रही है, समान रूप से एक, एक समतल रूप से जो समानांतर समान रूप से दृष्टि पथ का अनुसरण करती नजर प्रतीत होती हो, तो इस प्रकार की गति विश्रांति है, जैसे आराम जिसको कहते हैं, रेस्ट, स्थिरता एक तरह से उसमें ठहराव, निद्रा यानी नींद आदि के भावों को उत्पन्न करने वाली गति होती है ये। और चौथी है जैसे इसको हम कह सकते हैं तिरछी गति। तो तिरछी अथवा कर्णवत गति अंतराल को एक कोण से दूसरे कोण पर काटती है। तो इस प्रकार की गति में सर्वाधिक क्रियाशीलता झलकती है और रचना में इस प्रकार की गति को नियंत्रित करके प्रभाव की तीव्रता को कम किया जा सकता है। यानी कि जो तीसरी गति है वो है तिरछी गति के द्वारा हम कर सकते हैं। तो इसके अंतर्गत क्या है कि जैसे तिरछी अथवा कर्णवत यानी कि जो तेज तिरछी है और एक कर्ण की तरफ एक कोण की तरफ गति अंतराल को यानी कि एक कोण से दूसरे कोण पर काटती है, नज़र आती, काटती हुई नज़र आती है ये लाइन। तो इस प्रकार की गति में सर्वाधिक जो क्रियाशीलता हमें झलक आती है, मतलब एक मूवमेंट नजर आता है उसमें सर्वाधिक, एक एक्टिविटी, एक गति, एक लय उसमें प्रवाह उसके अंदर नज़र आता है। तो इस प्रकार जो कि जो गति में सर्वाधिक क्रियाशीलता झलकती है, तो रचना में इस प्रकार की गति को नियंत्रित करके प्रभाव की तीव्रता को कम किया जा सकता है। अब है जैसे आगे कि गति का महत्व है, तो हमारी जो गति है, प्रवाह है यानी रिदम है, लय है, निरंतरता, इसका क्या महत्व है कंपोजिशन के अंदर, चित्र के अंदर। तो कहते हैं गति का जो महत्व न केवल मनुष्य के जीवन में ही, जैसे मैंने पहले बताया था, अपितु वह नेचर के साथ साथ कलाओं के अंतर्गत भी अपना महत्वपूर्ण स्थान रखती है। दृश्य कलाओं के साथ साथ संगीत व काव्य, नृत्य आदि में उसकी उपस्थिति सर्वमान्य है और रूपप्रद कलाओं का तो यह एक प्रमुख सिद्धांत है। गति चित्र में क्रमबद्धता के माध्यम से रचना की विषय वस्तु को सामने लाती है और भारतीय चित्रकला में रेखीय यानी कि रेखा के द्वारा लयात्मकता पर विशेष बल दिया गया है और शास्त्रीय कलाओं के अंतर्गत इसे विशेष महत्व दिया गया है। अजंता की महान चित्रावली इसका साक्षात उदाहरण प्रस्तुत करती है, यानी कि जो लयात्मक है, गति है, है ना, प्रवाह है, इसका जो सबसे श्रेष्ठ उदाहरण मिलता है हमें अजंता की जो चित्रकला है, अजंता की कलाओं के चित्रों के माध्यम से हमें इसका विशेष रूप से इस चीज़ के बारे में जानकारी मिलती है। लयात्मक व गतिपूर्ण रचनाएं मानसिक तनाव को दूर करती है। संगीत की लयात्मकता, नदी की लहरों का प्रवाह और उसकी गति, पक्षियों की उड़ान जिस प्रकार मन मस्तिष्क को शांति प्रदान करते हैं, उसी प्रकार लयपूर्ण गतियुक्त कलाकृतियाँ भी प्रेक्षक को मानसिक शांति प्रदान करती है, वह उसकी अनुभूति सुखद होती है। तो ये एक तरह से जैसे कला के अंदर गति का महत्व है, यानी कि बिना गति के, यानी कि बिना मोमेंट के, जैसे कह सकते हैं कि ये दृश्य कलाओं के साथ साथ संगीत, काव्य, नृत्य आदि में उसकी उपस्थिति सर्वमान्य है। और रूप प्रद कलाओं का तो एक प्रमुख सिद्धांत है, जैसे मैंने चल कर रहे हैं चर्चा जिस पे हम, कि प्रिंसिपल्स ऑफ कंपोजिशन का ये पांचवा सिद्धांत है कि इसके बिना पेंटिंग के अंदर हमें कोई गति या मूवमेंट के बिना पेंटिंग एक तरह से वो कहते हैं जिसके मनुष्य जैसे निष्प्राण, ताकि उस उस कलाकृति में कोई जीवंतता नहीं है, उसके अंदर कोई गति नहीं है, तो उसके कलाकृति का कोई महत्व नहीं है। तो इस प्रकार यह रूप प्रद कलाओं का एक प्रमुख सिद्धांत है। और गति चित्र में क्रमबद्धता के माध्यम से रचना की विषय वस्तु को सामने लाती है। और भारतीय चित्रकला में रेखीय लयात्मकता पर विशेष बल दिया गया है। मतलब हमारी जो भारतीय जो कला है वो उसकी सबसे श्रेष्ठ विशेषता क्या है, वो रेखात्मक, यानी कि उसकी रेखा, उसकी जो लाइन है वो उसकी सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है। रेखाओं के द्वारा उसकी जो लयात्मकता में बनाते हैं, किस तरह से राउंड रेखा बना रहे हैं, लहरदार रेखा बना रहे हैं, ठीक है ना। तो उन रेखाओं के द्वारा हम उन चीज़ों को, उन सब्जेक्ट को, उन आकृतियों को हम प्रस्तुत कर पाते हैं। तो रेखीय लयात्मकता पर विशेष बल देते हैं और शास्त्रीय कलाओं के अंतर्गत इसे विशेष महत्व दिया गया है। और अजंता की जो महान चित्रावली है, अजंता के जो चित्र हैं, अजंता की जो पेंटिंग्स हैं, वो इसका साक्षात उदाहरण प्रस्तुत करती है। रेखाओं के माध्यम से किस तरह से उनमें लय बनाई गई है, किस तरह से उनमें गति हमें मोमेंट्स नज़र आता है हर एक प्रत्येक चित्र में, हर एक आकृति में। तो ये उसका एक हमारे श्रेष्ठ उदाहरण भारतीय चित्रकला की जो अजंता की जो चित्रकला वो इसका श्रेष्ठ उदाहरण माना गया है। तो लयात्मक व गतिपूर्ण रचनाएं मानसिक तनाव को भी दूर करती है। और जैसे संगीत की लयात्मकता है, नदी की लहरों का प्रवाह और उसकी गति, पक्षियों की उड़ान जिस प्रकार मन मस्तिष्क को शांति प्रदान करते हैं, उसी प्रकार लयपूर्ण गतियुक्त कलाकृतियाँ भी प्रेक्षक को मानसिक शांति प्रदान करती है और उसकी अनुभूति सुखद होती है। अब जैसे है प्रवाह सृजन विधियाँ, एक तरह से जो रिदम करने की कौन कौन सी विधियाँ हैं, किन किन विधियाँ, कौन कौन सी विधियाँ अपनाई जा सकती है पेंटिंग में, कंपोजिशन के अंदर। तो जो हमारी प्रवाह उसके अंदर बना रहे, बनी रहे, रिदम लय उसके अंदर बनी रहे, तो उसके लिए किस तरह से कौन कौन से टेक्निक्स यूज हम कर सकते हैं। तो कला रचना में प्रवाह सृजन के लिए निम्न विधियाँ अपनाई जा सकती है, जिनमें पहली है पुनरावर्ती यानी रिपीटेशंस।
तो ये कहते हैं जैसे एक ही प्रकार के रूपाकारों के जब कुछ अंतर के साथ आवृत्ति की जाती है तो दृष्टि एक आकृति से दूसरी आकृति पर चलती जाती है। यानी कि जैसे एक समान के जो फॉर्म्स हैं, रूप हैं, तो वही रूप अगर हम जैसे क्रमबद्धता से आगे से छोटे से आगे से, जैसे मान लो बड़े से छोटे करते जाते हैं या छोटे से बड़े करते जाते हैं, तो हमारी जो दृष्टि है, नज़र है, तो वो जिससे उनके ऊपर एक तरह से बराबर रूपाकारों के कुछ अंतर बराबर उसके साथ में चलती दृष्टि एक आकृति से दूसरी आकृति चलती जाती है। तो ये एक तरह से जो पुनरावृत्ति है फॉर्म की, किसी भी चीज़ की कलर्स के दी है, तो वो हमारी उसके अंदर एक निरंतरता पैदा करती है, उसके अंदर रिदम बनाए रहती है, एक लय बनी रहती है। तो ये कहना का जैसे एक ही प्रकार के रूपाकारों के कुछ अंतर से के साथ में आवृत्ति की जाती है तो दृष्टि एक आकृति से दूसरी आकृति पर चलती जाती है। और समान आकारों की पुनरावृत्ति रचना की दृष्टि से संभवतः सहजतम विधि कही जा सकती है। यानी कि एक समान के जो आकार के जो फॉर्म हैं और उनकी जो पुनरावृत्ति रिपीटेशंस अगर रचना की दृष्टि से उसमें करते हैं तो संभवतः सहजतम विधि ये कही जा सकती है। और साथ ही प्राचीनतम भी समान आकारों की पुनरावृत्ति रचना में स्पष्टता, शक्ति, पूर्णता एवं एकीकृत प्रभाव उत्पन्न करती है। यानी कि एक तो है जैसे रिपीटेशंस और दूसरी जैसे इसके अंदर हम बताए थे कि प्राचीनतम भी यानी समान आकारों की पुनरावृत्ति भी रचना में स्पष्टता, शक्ति, पूर्णता एवं एकीकृत उत्पव, एकीकृत जो मतलब एक समान का प्रभाव उत्पन्न करती है, एकता का, एकीकृत का प्रभाव उत्पन्न करती है। यानी कि जो समान, एक ही समान के आकार हैं, एक ही समान, एक ही तरह के फॉर्म्स हैं। तो इस तरह से जिसे कह सकते हैं कि जैसे इनकी स्पष्टता, शक्ति, पूर्णता एवं एकीकृत प्रभाव उत्पन्न करती है और आकारों के मध्य अंतराल दृष्टि को निरंतरता प्रदान करता है। परंतु इसका अधिक प्रयोग, यानी कि अगर हम एक ही फॉर्म का ज़्यादा प्रयोग करेंगे तो वो अधिक प्रयोग अरुचि और एक रास्ता प्रदान भी करता है। कल्पना व मौलिकता के प्रयोग से इसे रुचिकर भी बनाया जा सकता है और चित्र में इसका बहुतायत से प्रयोग किया गया है। तो जैसे वस्त्रों हैं, कालीनों हैं, दीवारों के कागज़ है, वॉलपेपर से, स्थापत्य है, बुनाई है, छपाई है, अलंकरण है, तो इस तरह के जैसे ये जो इस तरह के जो फॉर्म्स हैं वो इन इन चीज़ों में यूज की जाती है। जैसे मान लो छपाई है, कपड़े हैं, वस्त्र है, एक ही प्रिंट, तो एक वस्त्र के अंदर हमें एक ही प्रिंट नजर आती है समान रूप से, लेकिन उसके अंदर हमें निरंतरता हमारी जो दृष्टि है उस पर चारों ओर उस पर जाती है। तो ये जैसे लघु चित्रों में प्रकृति चित्रण में इसका बहुतायत से प्रयोग किया गया है। उसके अलावा जैसे वस्त्र हैं, कालीन है, दीवारों के कागज़ है, वॉलपेपर से, स्थापत्य में है, बुनाई है, छपाई है और अलंकरणों की जो रचना है में इस विधि का प्रयोग लाया जाता है। और आकारों की आवृत्ति साधारणतः तीन प्रकार से की जा सकती है कि जैसे लंबवत है, क्षैतिज है, कर्णवत है। तो इस प्रकार के जैसे जो जो फॉर्म्स हैं, जो रूप है, जो आकार है, वो इन तीन रूपों में भी प्रयोग किया जाए। जैसे लंबवत यानी कि सीधा, क्षैतिज जो आड़ा है, कर्णवत है जो कोणों के हिसाब से हम उसमें कर सकते हैं। तो इस प्रकार जैसे तो ये जो हमारी थी, इसे थी हमारी सृजन की जो पुनरावृत्ति, रिपीटेशंस वाली सृजन की विधि। और इसमें दूसरी है अनुक्रम, ग्रेडेशन। तो इसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। धन्यवाद।